दोस्तों, इस बात में कोई शक नहीं है कि आज के MALES पहले की तुलना में बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गए हैं। फिजिकली ही नहीं बल्कि मेंटली एंड स्पिरिचुअली भी। जहां गर्ल्स और फीमेल्स अपनी हेल्थ एंड डाइट पर ध्यान दे रही हैं, अपने करियर पर फोकस कर रही हैं, अपने ड्रीम्स को पूरा करने में लगी हैं, वहीं दूसरी तरफ males porn, masturbation, social media, video gaming में अपनी ज़िंदगी ख़राब करने में लगे हुए हैं। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि टेस्टोस्टेरोन एक ऐसा हार्मोन है जो फीमेल्स की तुलना में MALES में पाँच गुना ज़्यादा प्रोड्यूस होता है। ये हमारी मसल्स को बिल्ड करता है, हमारी सेक्स ड्राइव को इंक्रीज करता है, हमारे स्पर्म काउंट को बढ़ाता है, साथ ही ये हमारी एनर्जी एंड स्टेमिना को भी मेंटेन रखता है, जिससे हम बिना थके लंबे समय तक काम कर पाते हैं। दोस्तों, अब प्रॉब्लम ये है कि एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग MALES में हर साल टेस्टोस्टेरोन का लेवल एक परसेंट कम होता जा रहा है, यानी कि हमारे पेरेंट्स में टेस्टोस्टेरोन हमारे मुकाबले 30 से 40 परसेंट अधिक है। अब आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि हमारे पेरेंट्स जितने स्ट्रॉन्ग हैं, जितनी मेहनत वो करते हैं, हम उतना भी नहीं कर पाएंगे। अगर इसी तरह चलता रहा तो आने वाले समय में हम शायद खुद के बच्चे तक करने के लायक न रहें। दोस्तों, जब MALES में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कम होने लगता है तब उनमें फेमिनिन क्वालिटीज़ बढ़ने लगती हैं। वो छोटी-छोटी बातों पर हर्ट होने लगते हैं, जल्दी इमोशनल हो जाते हैं, थोड़ी सी भी प्रॉब्लम आने पर रोने लगते हैं, जो उन्हें और वीक बनाता है। वहीं गर्ल्स मैस्कुलिन होती जा रही हैं, इसलिए आप देख सकते हैं कि गर्ल्स हर फील्ड में आगे हैं। यूपीएससी जैसे टफ एग्जाम को सबसे ज़्यादा गर्ल्स ही क्रैक कर आईपीएस बन रही हैं। पुराने समय में एक बॉय को एक रियल मैन बनाने के लिए हार्ड ट्रेनिंग दी जाती थी। उनमें तलवारबाजी, घुड़सवारी, हंटिंग जैसी स्किल डेवलप की जाती थी। उन्हें वॉर में भेजा जाता था, अपने से दोगुने व्यक्ति से फाइट करवाई जाती थी ताकि उनके अंदर से डर को ख़त्म किया जा सके। साथ ही मेडिटेशन पर भी फोकस करवाया जाता था कि वो हर सिचुएशन को बड़ी सूझबूझ के साथ डील कर पाएँ, किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाए। लेकिन आज समय पूरी तरह से बदल गया है। आज के बच्चे कार्टून्स देखकर बड़े हो रहे हैं, आउटडोर गेम खेलने के बजाय घर में वीडियो गेम्स खेल रहे हैं, नेचर से जुड़ने के बजाय मोबाइल फ़ोन पर बिजी रहते हैं, जिसके कारण आज के MALES और वीक होते जा रहे हैं। अगर आज हमारे पेरेंट्स को कुछ हो जाए तो हम खुद से अकेले सर्वाइव भी नहीं कर पाएंगे, जैसा कि पहले के ज़माने में लोग कर लिया करते थे। किसी ने क्या खूब कहा है, एक बॉय हम जन्म से हो सकते हैं, लेकिन एक मर्द यानी कि एक स्ट्रॉन्ग मैन हम अपनी चॉइस से बनते हैं। आज की MALES की चार मेजर प्रॉब्लम है जो उनकी मस्कुलिन एंड स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी को ख़त्म कर वीक एंड फेमिनिन पर्सनैलिटी को डेवलप कर रही है। फर्स्ट है पॉर्न एंड मास्टरबेशन। दोस्तों, पुराने समय में पॉर्न तक पहुंच इतनी आसान नहीं थी, ना ही इसके बहुत ज़्यादा रिसोर्स हुआ करते थे। लेकिन आज इंटरनेट ने पॉर्न तक पहुंच को इतना ईजी कर दिया है कि आप कभी भी कहीं भी इसे चंद सेकंडों में एक्सेस कर सकते हैं। पॉर्न ना सिर्फ आपके फिजिकल हेल्थ पर असर डालता है बल्कि आपको मेंटली भी कमज़ोर बनाता है। पॉर्न एक ऐसी फैंटेसी दुनिया है जिसका असल ज़िंदगी से कोई लेना देना नहीं है। पॉर्न हमारे ब्रेन को ओवर स्टिमुलेट करता है, जिससे हमारे ब्रेन का प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स सिकुड़ने लगता है।
ये हमारे ब्रेन का आगे का हिस्सा होता है। प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स हमारी विल पावर, हमारे इमोशंस, हमारे बिहेवियर को कंट्रोल करता है। साथ ही हमें प्रॉब्लम सॉल्व करने, निर्णय लेने और टास्क पर फोकस करने में हेल्प करता है। इसके अलावा हमारी इंटेलिजेंस एंड मेमोरी के लिए भी यही हिस्सा जिम्मेदार होता है। दोस्तों, हैवी पोर्न देखने से हैवी मास्टरबेट करने की आदत लग जाती है, जिसके कारण आज MALES में प्री मेच्योर एजैकुलेशन यानी कि शीघ्र पतन, इरेक्टाइल डिस्फंक्शन यानी कि नपुंसकता तेजी से फैल रही है। ऐसा कहा जा सकता है कि पोर्न वो मीठा जहर है जो आज के MALES को धीरे धीरे ख़त्म कर रहा है। सेकंड है सोशल मीडिया। ये बात सही है कि INSTAGRAM, FACEBOOK, WhatsApp आदि के ज़रिए हम अपने पुराने दोस्त, हमारे रिलेटिव से जुड़े रहते हैं, लेकिन इसने हमारे पास मौजूद लोगों से हमें दूर कर दिया है। जहां पहले परिवार के सदस्य मिलकर डिनर करते थे, हंसी ठिठोली करते थे, अब सभी अपने अपने मोबाइल फ़ोन पर व्यस्त रहते हैं। बच्चे, बूढ़े, जवान, यहाँ तक कि पेरेंट्स भी मोबाइल फ़ोन एडिक्शन के शिकार हैं, जिसकी वजह से परिवार टूट रहा है, जनरेशन गैप बढ़ रहा है। घर में साथ रहते हुए भी इंसान अकेला महसूस करता है, लोनलीनेस, एंजाइटी, डिप्रेशन में चला जाता है। सोशल मीडिया पर लोग अक्सर खुद को दूसरों से कंपेयर करने लगते हैं। दूसरों की वेल्थ, बॉडी, पार्टनर देखकर हीन भावना आ जाती है, जिससे फ्रस्ट्रेशन बढ़ता है, नेगेटिविटी आती है, चिड़चिड़ापन बढ़ता है। मेरे कुछ चहेते दोस्त यानी कि आप, जो INSTAGRAM, FACEBOOK पर गर्लफ्रेंड बनाने के जुगाड़ में लगे रहते हैं। देखो दोस्तों, लड़कियां हमेशा उन लड़कों को पसंद करती हैं जिनके कुछ सपने होते हैं, कुछ गोल्स होते हैं, जिनकी लाइफ का कुछ पर्पज़ होता है। जो लड़के हर समय उनके लिए तैयार रहते हैं, उनकी हर बात मानते हैं, उन्हें वो ज़्यादा पसंद नहीं करती, क्योंकि उनको लगता है कि इस इंसान की ज़िंदगी में कुछ इंपॉर्टेंट करने लायक नहीं है, इसलिए वो उनसे बोर हो जाती हैं और उन्हें अवॉइड करना शुरू कर देती हैं। लड़के अपने करियर पर फोकस करने के बजाय लड़कियों के पीछे अपना टाइम, एनर्जी, पैसा सब कुछ बर्बाद कर बैठते हैं। इन शॉर्ट, सोशल मीडिया दूसरी एक ऐसी फैंटेसी दुनिया है जो आपको हमेशा अंधेरे में रखती है। थर्ड है अनहेल्दी रूटीन। दुनिया कितनी रंगीन है, नेचर कितना खूबसूरत है, हेल्थ कितनी ज़रूरी है, इसकी अहमियत का एहसास जब हॉस्पिटल के आईसीयू में लेटे होते हैं तब समझ में आता है। ना दिन का पता चलता है ना ही रात का। हम सभी फिलोसफर्स बने बैठे हैं। अभी अगर मैं आपसे पूछूं कि मुझे फिट रहने के लिए क्या करना चाहिए, तब आप मुझे ज़रूर इस तरह की एडवाइस देंगे, रोज़ाना सुबह जल्दी उठो, एक्सरसाइज करो, मेडिटेशन करो, मॉर्निंग वॉक पर जाओ, हेल्दी डाइट लो, फास्ट फूड, कोल्ड ड्रिंक, मैदे से बनी चीज़ें, मिर्च मसाले वाली चीज़ों को अवॉइड करो, हरी सब्जियां खाओ, फल फ्रूट का सेवन करो, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। ओके, ठीक है। अब सवाल ये है कि आप खुद ये सब कर रहे हैं? क्या आप रोज़ रात को जल्दी सो जाते हैं? क्या आप हेल्दी फूड खा रहे हैं? क्या आप रोज़ाना रनिंग करने जाते हैं? क्या आप कोई आउटडोर गेम खेलते हैं? क्या आप मेडिटेशन करते हैं? मैं गारंटी के साथ ये कह सकता हूँ कि आप में से 80% लोग ऐसा नहीं करते जो वो दूसरों को करने के लिए कहते हैं। दोस्तों, आज टेक्नोलॉजी जितनी तेज़ी से बढ़ी है वैसे ही हमारी लाइफ आसान बनी है, लेकिन इन आसान चीज़ों ने हमें कमज़ोर बना दिया है।
फॉर एग्जाम्पल, आज स्मार्टफोन में आप हज़ारों नंबर सेव कर सकते हैं, जिसकी वजह से लोगों ने ज़रूरी नंबर्स को याद रखना ही छोड़ दिया है। छोटी सी कैलकुलेशन करनी हो तो अपना दिमाग लगाने के बजाय कैलकुलेटर निकाल लेते हैं। अक्सर लोग मार्केट जाने के बजाय ऑनलाइन ही शॉपिंग कर लेते हैं, जिसके कारण वो बदलते मार्केट को समझ नहीं पाते। खाना चाहिए तो जोमेटो या स्विगी से मंगा लेते हैं, बजाय घर पर हेल्दी डिश बनाने के। बात करने के लिए सोशल मीडिया है ही, जिसके कारण लोगों से इंटरेक्शन नहीं हो पाता, ना ही कम्युनिकेशन स्किल डेवलप हो पाती है। प्लेजर चाहिए तो फ़ोन देखो और मास्टरबेशन कर लो, बजाय आप नए दोस्त बनाएं, एक्सरसाइज मेडिटेशन करें, बाहर नेचर से जुड़ें। और अब तो चैट जीपीटी जैसी एआई टेक्नोलॉजी आ गई है, जिसमें अपना दिमाग यूज़ करने की भी जरूरत नहीं, बस उनसे सवाल पूछो और आपको आंसर मिल जाएगा। आजकल यंगस्टर में एक कॉमन हैबिट देखने को मिलती है कि वे रात रात भर मोबाइल फ़ोन चलाते रहते हैं। जब आप रात को जल्दी सोएंगे ही नहीं तो सुबह जल्दी उठने का सवाल ही पैदा नहीं होता, जिसकी वजह से पूरा दिन आलस रहता है, नींद आती है, गुस्सा आता है, मूड चिड़चिड़ा हो जाता है, फिर आप ज़रूरी कामों को टालना शुरू कर देते हैं और प्रोक्रेस्टिनेट की हैबिट बन जाती है। जैसे तैसे पूरा दिन निकलता है, रात को फिर आप फ़ोन पर चिपक जाते हैं। यही रूटीन बनी रहती है। फिर आप सोचते हैं कि कल से पक्का सुबह जल्दी उठकर एक्सरसाइज करेंगे, अपने गोल्स पर काम करेंगे। कमाल की बात है, उस स्पेशल दिन के इंतजार में सालों महीने निकलते जाते हैं। यही रीज़न है आज 20 से 30 की एज में ही बालों की समस्या, मोटापा, हार्ट अटैक, डिप्रेशन, प्लेटलेट्स, आंखों की समस्या बढ़ रही है। फोर्थ है lack of learning and skills. दोस्तों, आज दुनिया बहुत तेज़ी से चेंज हो रही है, नई टेक्नोलॉजी आ रही है, नए कॉन्सेप्ट्स आ रहे हैं, कंपटीशन बढ़ रहा है, लेकिन आज के MALES एंटरटेनमेंट में ही मस्त हैं। जहां आप web series, movies, video games में समय लगा रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ लोग फाइनेंशियल फ्रीडम पर काम कर रहे हैं, digital marketing, coding, stock market, AI को सीख रहे हैं। आज MALES का पीछे रहने का एक सबसे बड़ा रीज़न ये भी है कि उनमें आज के समय के अकॉर्डिंग डिमांडेबल स्किल्स नहीं है। तो दोस्तों, ये चार मेजर रीज़न हैं जिससे आप कमज़ोर होते जा रहे हैं। चलिए अब इनके सोल्यूशन की तरफ चलते हैं। फर्स्ट है स्टॉप पॉर्न एंड मास्टरबेशन। अगर आप एक स्ट्रॉन्ग मैन बनना चाहते हैं और सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको पॉर्न की आदत छोड़नी पड़ेगी। इसके लिए वो सारी चीज़ें जो आपको पॉर्न देखने के लिए मजबूर करती हैं उन्हें हटाना होगा। जैसे उन सभी फोल्डर्स को डिलीट कर दो जिसमें आपने पॉर्न वीडियो छिपा रखी है। इनकॉग्निटो मोड में अगर आप पॉर्न देखते हैं तो इसे बंद कर दो और अडल्ट साइट ब्लॉकर ऐप्स का यूज़ करो। इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब, इन सभी को ऐसे प्रोग्राम किया गया है कि उन चीज़ों को आपके सामने लेकर आएंगे जो आप देख रहे हैं या जिसमें आपका इंटरेस्ट है। एक समय ऐसा था जब हम अश्लील चीज़ों को सर्च करते थे, अब कंपनियां सामने से चलकर सेक्स को प्रमोट कर रही हैं। आजकल इंस्टाग्राम भी अश्लीलता में डूबता नजर आ रहा है, इसलिए उन सभी इंस्टाग्राम मॉडल्स को अनफॉलो कर दो जिसे आपने फॉलो कर रखा है। साथ ही उन सभी इंस्टाग्राम पेजेस और व्हाट्सएप ग्रुप को भी लेफ्ट कर दो जहां सेक्सुअल कंटेंट शेयर होता है।
आप नो फैप टेक्निक को प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब आपको ये बात समझ लेनी चाहिए, एक दिन में हमारे दिमाग में अनगिनत थॉट्स आते हैं जिन्हें रोका नहीं जा सकता और ना ही हर थॉट्स को कंट्रोल किया जा सकता है। इसलिए सेक्सुअल थॉट्स का आना बायोलॉजिकल है, जो कभी भी किसी भी एज में आ सकता है, जो कि एकदम नॉर्मल है। लेकिन सेक्सुअल थॉट्स आने के बाद आप क्या एक्शन लेंगे ये आप ज़रूर कंट्रोल कर सकते हैं। इससे रिलेटेड मैंने एक वीडियो भी बनाई है जिसे आप डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक की हेल्प से देख सकते हैं। सेकंड है be physical and mentally strong. दोस्तों, हमारी हेल्थ भी लाइफ की सबसे ज़रूरी एसेट में से एक है। रेगुलर एक्सरसाइज प्लस मेडिटेशन के जरिए आप अपनी लाइफ को पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। जहां एक तरफ रेगुलर एक्सरसाइज से एंजाइटी, डिप्रेशन कम होता है, एनर्जी लेवल इंक्रीज होता है, बोन्स एंड मसल्स स्ट्रॉन्ग बनते हैं, वहीं दूसरी तरफ मेडिटेशन से आपका विल पावर बढ़ता है, फोकस लेवल इंक्रीज होता है, प्रोडक्टिविटी बढ़ती है। दोस्तों, मेडिटेशन एक ऐसा ट्रेडिशनल मेथड है जो आपको अपने ब्रेन को फिर से रिप्रोग्राम करने में हेल्प करता है। अब इसके लिए आपका सबसे पहला स्टेप ये होना चाहिए कि आपको रात को जल्दी सोना है। आप एक फिक्स टाइम बनाएं कि मुझे 10 या साढ़े दस बजे तक सो जाना है, क्योंकि सुबह जल्दी उठने की आदत डालनी है तो उससे पहले आपको रात को जल्दी सोने की आदत डालनी होगी। अक्सर लोग प्लान बनाते हैं कि मैं कल सुबह पाँच बजे उठूंगा, बीस मिनट एक्सरसाइज करूंगा, लेकिन वह सुबह जल्दी नहीं उठ पाते, फिर उस काम को अगले दिन पर टाल देते हैं, जिससे उन्हें इस चीज़ की आदत कभी नहीं लग पाती। अगर आपको लेट तक उठने की आदत है तो खुद को शुरुआत में ज़्यादा फोर्स मत करो। इसकी बजाय जब भी आप सोकर उठें, घड़ी में जितना भी बज रहा हो, चाहे छः बजे हो, सात या फिर आठ, आपको पाँच मिनट एक्सरसाइज और दो मिनट मेडिटेशन करनी है। आपको एक बार आदत डालनी है। अब टाइम का कोई झंझट नहीं, जब भी उठो उसके बाद आपको ज़्यादा नहीं, बस पाँच मिनट एक्सरसाइज और दो मिनट मेडिटेशन करना ही करना है। फिर धीरे धीरे सुबह लेट उठने का टाइम घटाते जाओ और एक्सरसाइज और मेडिटेशन का टाइम बढ़ाते जाओ। कोशिश करो रात को कोई सेल्फ इम्प्रूवमेंट बुक पढ़ो बजाय मोबाइल फ़ोन चलाने के, और मोबाइल फ़ोन को सोने से एक घंटे पहले ही छोड़ दो। याद रखें, छः से आठ घंटों की नींद आपके हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मोबाइल फ़ोन एडिक्शन पर मैंने एक वीडियो बनाई है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और ऊपर आई बटन पर भी दिया है, जिसे आप इस वीडियो के बाद देख सकते हैं। थर्ड है कंज्यूम हेल्दी फूड। दोस्तों, मेरी कज़न को हाल ही में हॉस्पिटल में एडमिट किया गया, जहां उसकी इंटेस्टाइन यानी कि आंतों का ऑपरेशन हुआ। आठ दिन आईसीयू में रखने के बाद उसे छुट्टी मिली और उसे घर लाया गया, लेकिन फिर कुछ दिन बाद उसे जॉन्डिस हो गया, जिसके कारण फिर से उसे हॉस्पिटल में एडमिट किया गया। एक हफ्ते बाद फिर से उसे छुट्टी करवाकर घर लाया गया। ऑपरेशन कराने की वजह ये थी कि वो बहुत ज़्यादा फास्ट फूड, चिप्स, चॉकलेट्स खाती थी, जिसकी वजह से उसकी आंतें सिकुड़ गई। फिर ऑपरेशन कराने की नौबत आ गई। सही खान पान कितना इंपॉर्टेंट है ये उस टाइम समझ आता है, इसलिए फास्ट फूड, ऑयली फूड, तेज़ मिर्च मसाले, मैदे से बनी चीज़ें खाना अवॉइड करो। इसके बजाय दलिया, खिचड़ी, सैलेड्स, फ्रूट को अपनी डाइट में शामिल करो।
हरी सब्जियां, ड्राई फ्रूट्स का सेवन करो। अपने खाने का समय फिक्स करो, हमेशा उसी समय खाना खाओ। खाने के तुरंत बाद लेटने के बजाय पाँच से दस मिनट की वॉक करो, जो खाना पचाने में आपकी हेल्प करेगा। अल्टीमेटली आपको ही अपने हेल्थ का ध्यान रखना है। फोर्थ है develop a skill and learn new things. दोस्तों, आज हार्ड स्किल जैसे data science, AI and machine learning, cyber security, data analyst, mobile app development and digital marketing आदि, और सॉफ्ट स्किल जैसे communication, time management, network building, empathy, critical thinking, being proactive and self awareness आदि की डिमांड तेज़ी से बढ़ रही है। अगर आपको पैसा कमाना है, कामयाब बनना है, तो आपको आज के समय के अकॉर्डिंग डिमांडेबल स्किल्स में मास्टर बनना होगा। साथ ही हर रोज़ आपको अपनी नॉलेज को अपग्रेड करते रहना होगा। इसके लिए आप बुक्स पढ़ सकते हैं, पॉडकास्ट सुन सकते हैं, लाइफ इम्प्रूवमेंट के कोर्स कर सकते हैं। दोस्तों, आज हमारे पास ऐसे बहुत सारे फ्री प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल हैं जहां आप फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत सारे कोर्सेस कर सकते हैं। बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जैसे future learn, Udemy, e learn market, Coursera आदि, जो फ्री कोर्सेज के साथ साथ सर्टिफिकेट्स भी प्रोवाइड करा रही है, जो आप अपने सीवी में लगा सकते हैं। यूट्यूब पर भी बहुत सारे ऐसे यूट्यूब चैनल हैं जैसे डब्ल्यू एस क्यूब, ज्ञान यज्ञ, जी एफ एक्स मेंटर और भी बहुत सारे ऐसे चैनल जहां आपको ढेर सारा कंटेंट मिल जाता है, जहां से आप hard skill and soft skill दोनों पर कमांड कर सकते हैं। अब आप इस चीज़ का एक्सक्यूज़ नहीं दे सकते कि आपके पास सीखने का कोई ज़रिया नहीं है। आप जो टाइम वेस्ट करते हैं उसे ज़रूरी स्किल सीखने पर लगाएं ताकि आप लाइफ में ग्रो कर सकें। तो दोस्तों, ये चार तरीके जो मैंने आपको बताए हैं ये एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं। अगर आप एक्सरसाइज, डाइट पर ध्यान देंगे तो आपकी हेल्थ अच्छी होगी। बैड हैबिट्स को छोड़कर न्यू हैबिट्स बनाओगे और अपनी लर्निंग पर काम करोगे तो आप एक कमज़ोर लड़के से एक असली मर्द बन पाओगे, एक स्ट्रॉन्ग मैन बन पाओगे। अभी हमें कमेंट्स में लिख करके बताएं कि आप आज से ही क्या स्टेप लेने वाले हैं। साथ ही वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and thanks for watching.